नमस्कार दोस्तों, Devarshi Mishra Training Channel में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक और नया important video, 5 steps for your career after lockdown. दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि वो कौन से 5 Steps हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं अपने career को आगे बढ़ाने के लिए lockdown खत्म होने के बाद। मैं आपसे गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज और प्लीज वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। डेफिनेटली वीडियो आपकी बहुत हेल्प करने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पूरा वीडियो और सीखते हैं। आइए start करते हैं स्टेप नंबर 1 से, जो कि कहता है get ready for cross functional roles. चलिए इसको एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। इंडस्ट्री में जितने भी फ्रेशर्स हैं या जितने भी एक्सपीरियंस वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, आमतौर पर देखा गया है कि ये एक स्पेसिफिक प्रोफाइल पर ही काम करना पसंद करते हैं। और अगर मैं बात करूं क्रॉस फंक्शनल रोल्स की, तो क्रॉस फंक्शनल रोल्स में आपको कंपनी में एक से ज्यादा फंक्शन की बेटर अंडरस्टैंडिंग होती है। मतलब अगर आप सेल्स के हैं तो आपको ऑपरेशंस में भी काम करना आता है, आप अगर एचआर के हैं तो आपको एडमिन में भी काम करना आता है, या अगर आप ट्रेनिंग के हैं तो आपको प्लेसमेंट्स में भी काम करना आता है। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं ऐसे सारे प्रोफेशनल जिनके पास में क्रॉस फंक्शनल स्किल्स हैं या एबिलिटीज हैं, ये बेहतर करते हैं, इनके पास में career ऑप्शन ज्यादा होते हैं और ये बड़ी प्रोफाइल पर भी आगे चल के काम करते हैं। तो गाइस प्लीज और प्लीज क्रॉस फंक्शनल रोल्स निभाना सीखिए, बिकॉज जिस दिन lockdown खुलेगा और मार्केट ओपन होगा, आपकी कंपनी जिसमें आप ऑलरेडी काम कर रहे हैं या वो कंपनी जिसमें आप जाना चाहते हैं, जिसमें आप इंटरव्यू देने वाले हैं, वो दोनों कंपनीज आपसे क्रॉस फंक्शनल रोल्स निभाने की बात कर सकती है। उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, कॉस्ट कटिंग, ले ऑफ या कंपनी की हायर एक्सपेक्टेशन। सो प्लीज और प्लीज अपने आप को क्रॉस फंक्शनल रोल्स के लिए तैयार करना शुरू करिए। आइए आगे बढ़ते हैं स्टेप नंबर 2 की तरफ, जो कि कहता है कस्टमाइज योर resume. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपसे शेयर करना चाहता हूं कि जॉब मार्केट की सिचुएशन पहले से ज्यादा टफ होगी, चैलेंजेस ज्यादा होंगे, बट आप अपने एंड पे ये इंश्योर कर सकते हैं कि आप बेहतर तरीके से तैयार हो when it comes to your resume preparation. तो यहां पर हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निकल टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे when it comes to resume preparation. पहला है एटीएस सॉफ्टवेयर। मैं आपको बताना चाहता हूं गाइस कि रिक्रूटमेंट इंडस्ट्री में एटीएस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल होता है resume को शॉर्टलिस्ट करने में, और बहुत सारी कंपनीज इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करती हैं जिसके माध्यम से आपका resume शॉर्टलिस्ट होता है। इसका फुल फॉर्म होता है एप्लीकेंट ट्रैकिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपका resume एमएस वर्ड फॉर्मेट में नहीं है तो ये एटीएस सॉफ्टवेयर आपके resume को बेहतर तरीके से नहीं पढ़ सकता। इसके अलावा अगर आपका resume पीडीएफ में है या जेपैक में है तो बहुत दिक्कत आती है सॉफ्टवेयर को आपका resume पढ़ने में। तो अपना resume एमएस वर्ड फॉर्मेट में बनाएं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये है। दूसरी चीज ये है कि अगर आपके resume में कीवर्ड्स नहीं लिखे हैं, कीवर्ड्स का मतलब है आपके स्पेशलाइजेशन से रिलेटेड, आपके एक्सपीरियंस से रिलेटेड या आपकी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन नहीं है, क्रिटिकल इंफॉर्मेशन नहीं है आपके resume में, तो एटीएस सॉफ्टवेयर आपका resume शॉर्टलिस्ट नहीं कर पाएगा और कंपनी भी मैनुअली आपका resume पढ़ेगी और उनको इतना अट्रैक्टिव नहीं लगेगा। तो अपने resume में क्रिटिकल इंफॉर्मेशन और कीवर्ड जरूर मेंशन करिए। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, career ऑब्जेक्टिव। प्लीज और प्लीज अपना career ऑब्जेक्टिव जरूर कस्टमाइज करिएगा, बिकॉज मैं आपको बताना चाहता हूं, पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया कि कंपनीज क्रॉस फंक्शनल रोल्स निभाने वाले कैंडिडेट्स को ज्यादा प्रेफरेंस दे रही हैं। तो आप लिख सकते हैं अपने career ऑब्जेक्टिव में कि आप तैयार हैं क्रॉस फंक्शनल रोल्स निभाने के लिए। इसके अलावा अगर आपके पास में ड्यूअल कॉम्पिटेंसी है, प्रोफिशिएंसी है, मतलब आपके पास दो डिपार्टमेंट में काम करने की क्षमता है, सो प्लीज और प्लीज उसको अपनी प्रोफाइल समरी में मेंशन करिए, उसको अपने की स्किल सेट में मेंशन जरूर करिए, आपको फायदा हो सकता है। इसके अलावा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है या आपके पास डिफरेंट स्किल सेट है तो आप अपनी प्रोफाइल समरी में उसको बेहतर तरीके से मेंशन कर सकते हैं, जिसका फायदा आपको मिल सकता है when it comes to job search. आइए बढ़ते हैं स्टेप नंबर थ्री की तरफ, जो कि कहता है अपडेट योर स्किल्स। चलिए इसको भी एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली टिप तो मैं आपको ये देना चाहता हूं गाइस, आपका स्पेशलाइजेशन जिस चीज में ऑलरेडी है आप इसी में अपग्रेड करने की कोशिश करें, इसी में अपनी स्किल्स अपडेट करने की कोशिश करें। बहुत सारे फ्रेशर कैंडिडेट्स के साथ में अक्सर ऐसा होता है कि उनको कोई गलत गाइड कर देता है कि आप ये फील्ड छोड़कर अगर दूसरी फील्ड में जाते हैं तो आपको बेहतर पैकेज मिलेगा, बेहतर प्रोफाइल मिलेगी, बेहतर पैसा मिलेगा और आप एक बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे। ये गलत तरीका है। मैं आपको यहां बताना चाहता हूं गाइस, जो सेल्स एंड मार्केटिंग से हैं वो ये बात बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, एक नया कस्टमर ढूंढने में सात टाइम ज्यादा कॉस्ट लगती है बजाय एक एग्जिस्टिंग कस्टमर के ऊपर काम करने में। उसी तरीके से मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर आप एक एग्जिस्टिंग प्रोफाइल, एग्जिस्टिंग स्पेशलाइजेशन छोड़कर एक नए स्पेशलाइजेशन की तरफ दौड़ लगा देते हैं तो दस गुना ज्यादा मेहनत लग सकती है उसको सीखने में। सबसे पहला काम तो ये करें, जिस चीज में आपका स्पेशलाइजेशन है उसी में अपने आप को अपडेट करने की कोशिश करें, कोशिश करें उसी में ही अपना बेहतर वर्जन लॉन्च करें। अगर आपका वर्जन 1.0 है तो 2.0 तक पहुंचे, 3.0 तक पहुंचे। मैं आपको बताना चाहता हूं, जितनी भी बड़ी-बड़ी मोबाइल कंपनीज हैं, क्या ये ऐसा करती हैं कि ये मोबाइल छोड़ के कुछ और बनाने लगती हैं? नहीं, ये अपने मोबाइल का, अपने प्रोडक्ट का नया वर्जन लॉन्च करती हैं जो अपडेटेड होता है। सो गाइस प्लीज और प्लीज अपनी स्किल्स को अपडेट करिए, अपने एग्जिस्टिंग स्पेशलाइजेशन को एक लेवल से उठा के दूसरे लेवल पर ले जाइए, वर्जन अपग्रेड करिए। आइए बढ़ते हैं स्टेप नंबर फोर की तरफ, जो कि प्रोफेशनल नेटवर्किंग के बारे में है। जितने सारे फ्रेशर कैंडिडेट्स को इसके बारे में नहीं पता है तो मैं बताना चाहूंगा, प्लीज और please professional networking site LinkedIn का इस्तेमाल करना शुरू करिए। यह मदद करेगी आपको आपकी फील्ड के स्पेशलाइज्ड लोगों से कॉन्टैक्ट में रहने में, और इसके अलावा यह मदद करेगी कि आप कंपनी के एचआरस को भी अप्रोच कर सकते हैं।
ये सारे एचआर लिंक्डइन के माध्यम से बहुत सारी जॉब पोस्टिंग करते हैं। इसके अलावा इंटर्नशिप से रिलेटेड पोस्टिंग करते हैं, लाइव प्रोजेक्ट से रिलेटेड पोस्टिंग करते हैं, समर ट्रेनिंग से रिलेटेड पोस्टिंग करते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इंडस्ट्री में क्या चल रहा है उससे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स आप पढ़ सकते हैं लिंक्डइन पर। सो गाइज, अगर आप अब एक बेहतर career देखना चाह रहे हैं तो मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, प्लीज और प्लीज लिंक्डइन पर अपना प्रोफाइल बनाइए, थोड़ा टाइम स्पेंड करिए। फेसबुक जैसा नहीं है ये, शुरू में आपको ये थोड़ा सा बोरिंग लगेगा, बट अगर आप अपना career बनाना चाहते हैं प्लीज और प्लीज लिंक्डइन पर एक्टिव होइए। ये आपको बेहतर Job Search करने में मदद करेगा। इसके अलावा इंडस्ट्री में क्या चल रहा है और आप अपने बेहतर कॉन्टैक्ट्स बना सकते हैं लिंक्डइन के माध्यम से। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, कंपनीज के एचआर बहुत सारी प्रोफाइल्स के लिए हायरिंग जो करते हैं वो लिंक्डइन के थ्रू करते हैं, वो लिंक्डइन प्रोफाइल सर्च करते हैं अच्छे कैंडिडेट्स की। सो प्लीज और प्लीज लिंक्डइन पर अपना प्रोफाइल बनाइए, उसको बराबर अपडेट करते रहिए और अपने काम को बेहतर तरीके से लिंक्डइन पर पब्लिश करना, पोस्ट करना शुरू करिए। आइए बढ़ते हैं स्टेप नंबर 5 की तरफ, जो कि है इनिशिएटिव के बारे में। तो यहां पर मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, प्लीज और प्लीज इनिशिएटिव लेना शुरू करें। सबसे पहला इनिशिएटिव जो आप अपनी तरफ से ले सकते हैं वो ये है कि अपनी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स इंप्रूव करना स्टार्ट करें। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स वो स्किल्स होती हैं जिनको इंप्रूव करके आप नौकरी करने के लायक बनते हैं। बगैर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के आप employment हासिल नहीं कर पाएंगे और अगर आपको employment मिला भी तो आप अपना career बेहतर नहीं बना पाएंगे। सो गाइस प्लीज और प्लीज अपनी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स इंप्रूव करना शुरू करिए, जिसके माध्यम से आप नौकरी करने के लायक बन सके। दूसरी चीज है कि कंपनीज को, रिक्रूटर्स को पर्सनली भी आ, अप्रोच करना शुरू करें, अपने आप को इंट्रोड्यूस करना शुरू करें। यहां पर मैं बताना चाहता हूं, आप बहुत सारी jobs के लिए अप्लाई करते हैं जो नौकरी डॉट कॉम के माध्यम से आती है, वॉक इन के माध्यम से आती है, एडवर्टीजमेंट के माध्यम से आती है। अगर आपके पास रिस्पॉन्स नहीं आता तो कॉल करके पूछे कि फीडबैक क्या है, अपडेट क्या है, जिससे आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी इंप्रूव होंगी और आपको सही फीडबैक भी मिलेगा। इसके अलावा बहुत सारी कंपनीज की वेबसाइट होती है जहां पर कंपनी का email आईडी दिया होता है, वहां पर आप अपने आप को खुद को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, अपना resume भेज सकते हैं। ये प्रैक्टिसेस स्टार्ट करिए। लिंक्डइन प्रोफाइल पर और बाकी प्रोफाइल्स पर आप अपना वीडियो resume अपलोड करके डाल सकते हैं, अच्छी तरीके से रिकॉर्ड किया हुआ, जो काफी हद तक लोगों को इंप्रेस कर सकता है, शायद कंपनीज को इंप्रेस कर सके, एचआर को इंप्रेस कर सके, जिससे आपके पास एक अपॉर्चुनिटी डेवलप हो एक अच्छे इंटरव्यू की। सो गाइज आप वीडियो resume भी बना के डाल सकते हैं, बहुत कम कैंडिडेट ऐसा कर रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी और प्रैक्टिसेस हैं जिसमें आप नई-नई वेबसाइट एक्सप्लोर कर सकते हैं और एक-एक एचआर को टारगेट कर सकते हैं, एक-एक कंपनी को टारगेट कर सकते हैं और अपना प्रोफाइल शेयर कर सकते हैं, अपना resume शेयर कर सकते हैं और उसका एक एक्सेल शीट भी बना सकते हैं। तो ये इनिशिएटिव आप ले सकते हैं बेहतर Job Search के लिए lockdown पीरियड के बाद। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा। आई होप इस वीडियो ने आपके कुछ डाउट्स क्लियर किए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा और अगर मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for giving your precious time. Thank you so much for watching this video. I wish you all the best.